Welcome back guys, मैं हूँ Jyoti Chauhan और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel artgyankala में। देखिएगा, आज मैं फिर एक अपडेट लेकर आई हूँ आप लोगों के सामने। अभी लास्ट मैंने डीएसएसबी वैकेंसी के बारे में अपडेट दिया था, उस पर कुछ डिमांड है तो मैं वीडियो लेकर आऊँगी। फिलहाल अभी जो आज मैं अपडेट लेकर आई हूँ वो है आपकी चंडीगढ़ में टीजीटी वैकेंसी पर अपडेट है। चंडीगढ़ में टीजीटी की वैकेंसी आई है और ठीक ठाक वैकेंसी है। कौन कौन एलिजिबल हैं, किस सब्जेक्ट पर वैकेंसी है, वो मैं बात करूंगी अभी। उससे पहले मैं बता देती हूँ, कुछ लोग कोर्स को लेकर अपडेट मांग रहे थे, तो मेरा जो कोर्स है यूजीसी नेट और डीएसएसबी का, दोनों ही 12 फरवरी से शुरू हो चुके हैं। आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। फुल कोर्स उसमें दिया हुआ है मेरे एप्लीकेशन में। आप मुझे WhatsApp पे मैसेज करके भी लिंक पा सकते हैं, अदरवाइज मेरा फ़ोन नंबर नीचे दे रखा है। चलिए मैं बात कर लेती हूँ यहाँ से। देखिएगा, आपके सामने दे रखा है ये नोटिफिकेशन, मैंने ओपन किया है, दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को। इस नोटिफिकेशन में क्या क्या चीज़ें दे रखी हैं, कैसे देखिएगा ये दिया हुआ है। Education department chandigadh administration, fourth floor additional duplex building, sector 9D chandigadh. ये रिक्वायरमेंट नोटिस है for the post of TGT, TGT के लिए है। और इसमें देखिएगा इंपॉर्टेंट नोट इसमें दिया रहा है, only online application will be acceptable. तो जो अब आपके फॉर्म फिल होंगे वो ऑनलाइन ही होंगे, ऑफलाइन तो ख़त्म ही है लगभग। ओपनिंग जो डेट है एप्लीकेशन की वो 26 मतलब फेब से स्टार्ट होगा आपका, 11 बजे से शुरू होगा और क्लोजिंग जो डेट रहेगी वो 18 मार्च रहेगी, शाम को 5 बजे तक रहेगी। ठीक है, अब देखिएगा last date due deposit the fees 21 मार्च है आपकी, तीन, दो बजे तक है, 21 मार्च तक। ठीक है, अब मैं बात कर लेती हूँ इसमें वैकेंसीज को लेकर, कितनी वैकेंसीज हैं, किस सब्जेक्ट की वैकेंसीज हैं, क्या एज रिलैक्सेशन है, क्या क्राइटेरिया है, वो हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी name of the post TGT master masters की, मतलब टीजे सॉरी मास्टर मिस्ट्रेस की बात करेंगे हम। तो इसमें देखिएगा फाइन आर्ट्स की जो वैकेंसीज हैं वो थर्ड नंबर पर ही दे रखी हैं। जनरल की 24 वैकेंसीज हैं, एससी कैटेगरी में 10 वैकेंसीज हैं, ओबीसी में 15 हैं, ईडब्ल्यूएस में 5 हैं। टोटल पोस्ट आपकी हो जाती है 54। ठीक, फाइन आर्ट्स की जो वैकेंसीज हैं इसको थोड़ा सा मैं क्लियर करके और शो कर देती हूँ आपको, शायद नहीं यहाँ पर दिख रहा हो, अब मेरे ख्याल से अब आपको दिख जाएगा। नोटिफिकेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। ठीक है, अदर सब्जेक्ट में भी यहाँ पर वैकेंसीज आई हैं। फाइन आर्ट्स में के बाद ना देखेंगे Hindi, home science, mathematics, music, Punjabi, Sanskrit. तो अदर सब्जेक्ट की हमें चाहिए नहीं है, बट जो इसमें एलिजिबल हैं वो लोग इसमें ध्यान दे सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल हमें फाइन आर्ट्स की वैकेंसीज चाहिए होंगी, हम फाइन आर्ट्स पर ही सीधे सीधे बात कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने फाइन आर्ट्स की जो वैकेंसीज हैं उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। मैं बात करूंगी इसकी क्वालिफिकेशंस की, क्योंकि क्वालिफिकेशंस जब तक मैं नहीं बताऊंगी तब तक तो वैकेंसी का मतलब ही नहीं बनता। क्वालिफिकेशन पे मेन जो बात है वो आके अटक जाती है। <clears throat> तो क्वालिफिकेशन पे मैं बात कर लेती हूँ ताकि ये पता लग जाए कि कौन-कौन इसमें एलिजिबल है, कौन-कौन फिल कर सकता है फॉर्म, तभी आप लोग आगे तैयारी भी कर पाएंगे। तो देखिएगा, और शायद तभी आप मेरा वीडियो भी देखेंगे, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, मैं डिटेल बता रही हूँ। यहाँ पर ये फाइन आर्ट्स की वैकेंसीज दे रखी है। यहाँ पर bachelor of fine arts BFA, देखिए बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स क्या होता है, बीएफए, ये मैंने डीएसएसबी में भी बताया था कि बीएफए जो है फोर इयर्स का बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स, क्योंकि फोर इयर्स का अब हो रहा है, पहले फाइव इयर्स का होता था, तो ये बैचलर डिग्री में आता है, इसलिए इसके साथ दो साल का डिप्लोमा वहां पर मांगा गया था। बट यहाँ पर अभी मैं इसको पढ़ रही हूँ तो आप देखेंगे इसमें क्या मांगा है, सीधा सीधा बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स, मतलब आपका बीएफए होना चाहिए। Degree of its equivalent from a recognized university with at least 50% marks. अब एक चीज यहाँ पर आप देख रहे हैं, इन्होंने बैचलर दे दिया स्टार्टिंग में और यहाँ पर लिख दिया है BFA, bachelor of fine arts, मतलब आपके पास बैचलर डिग्री फाइन आर्ट्स में होनी चाहिए। तो एक तरह से बीएफए यहाँ पर दे रखा है। और दूसरी चीज इन्होंने बताई है यहाँ पर, और इट्स इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन भी आपका इसमें चल जाएगा। तो ये प्लस आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, ठीक है। तो इस recognise university with at least 50% marks, बस एक बैट दी है यहाँ पर कि आपके पास जो ग्रेजुएशन में मार्क्स होना चाहिए वो कितने, 50% होना चाहिए, ठीक है। बस इतना ध्यान रखेंगे, आगे आने वाली वैकेंसीज में बीएफए की ज़्यादा डिमांड है, बीएफए के साथ भी टू प्लस का होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर चंडीगढ़ की जो वैकेंसीज हैं यहाँ पर इन्होंने ग्रेजुएशन मांग लिया, मतलब बैचलर ऑफ आर्ट्स मांग लिया है, बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स मांग लिया है, ठीक है। या फिर इसके इक्वालेंट जो क्वालिफिकेशन है आपकी वो भी चल जाए, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने अदर जो यूनिवर्सिटी अवार्ड्स हैं वहां से अलग अलग स्कल्पचर, ग्राफिक इस तरह से डिप्लोमास कर रखा है, डिग्री ले रखी है, तो वो लोग भी एलिजिबल हैं। मतलब वो एक जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो बैचलर्स के अकॉर्डिंग जो है होना चाहिए, इक्वल जो होना चाहिए वो बैचलर के इक्वल होना चाहिए, उन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो ग्रेजुएशन वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें देखिएगा, बात कर लेते हैं हम, बाकी तो कुछ चीज़ इसमें दी नहीं है ऐसा कुछ अदर क्वालिफिकेशन और वो मैं देख के आपको अभी बता रही हूँ। इसमें इसका देखिएगा पेपर का जो आ, क्या क्या पेपर आएगा, किस तरह से आएगा, कितने मार्क्स का आएगा, वो भी मैं यहाँ पर बता रही हूँ आपको साथ साथ, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें कुछ दे नहीं रखा नोटिफिकेशन में, सीधा सा सिंपल सा चीज़ें दे रखी हैं, कुछ उलझी उलझी हुई चीज़ें बिल्कुल भी नहीं है, आपको भी क्लियरली पढ़ के समझ में आ जाएगा। तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, मोस्टली कैंडिडेट्स जो है इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके पास होना चाहिए, बस आर्ट में होना चाहिए, बाकी ये प्राविधिक वाले आईजीडी बॉम्बे वाले नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं, देखिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे, 150 होंगे, टोटल मार्क्स भी 150 का रहेगा, टाइम कितना रहेगा, 50 मिनट रहेगा, इन्हें single shift part B 100 minutes का रहेगा, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं सबसे पहले पार्ट ए की, जिसमें क्वेश्चंस हैं आपके 50 क्वेश्चंस हैं, 50 मार्क्स के हैं, ठीक।
तो इसमें जनरल अवेयरनेस होगा, रीजनिंग होगा, अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल होगा, मतलब इसमें आपका जीके होगा, रीजनिंग होगा और मैथ होगा, ठीक। ये इस तरह के 12 क्वेश्चंस आपके पास होंगे। नेक्स्ट चलता है information, information and communication technology पर आपके 12 क्वेश्चंस होंगे। थर्ड है आपका टीचिंग एप्टीट्यूड एंड पेडागोजी पर आपके 12 क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट है test of English, Hindi, Punjabi language and comprehension पर आपके फोर्टीन्थ क्वेश्चन होंगे। अब देखिएगा क्वालिफिकेशन अगर इजी है तो पेपर में कुछ ना कुछ डिफरेंस जरूर रहेगा, वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। इंग्लिश के 5 है, हिंदी के 5 है, पंजाबी के 4 हैं, तो कुल मिला के इस तरह से कितने क्वेश्चंस हो गए, फोर्टीन्थ क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। पार्ट बी 100 क्वेश्चन का है, 100 मार्क्स का है, तो उस पर भी देख लेते हैं कौन-कौन सी चीजें इसमें आपकी आएंगी। ये है questions related to subject specified, मतलब ये जो है आपका 100 नंबर का या 100 क्वेश्चंस जो है ये कंसर्न सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं, क्योंकि जनरल पेपर आपका आता ही आता है आजकल, मोस्ट ऑफ द एग्जाम में जनरल पेपर कर दिया गया है। तो जो आपका सेकंड पेपर है, या मैं कहूँगी पार्ट जो बी है जिसको आप सेकंड पेपर भी कहते हैं, तो वो आपका 100 क्वेश्चंस उसमें आएंगे, 100 मार्क्स के आएंगे। तो ओवरऑल ये जो आपका पेपर बन जाता है ये आपका 150 क्वेश्चंस का बन जाता है, ठीक है। तो बहुत सीधा सा सिंपल सा इन्होंने तरीका दे रखा है यहाँ पर। यहाँ दे रखा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो रहेगा each part A and B separately, um, अगर आप देखें तो बिल बी 40% आपका रहेगा। Negative marking will be applicable and deduction of point two five की, पॉइंट टू फाइव की रहेगी। निगेटिव मार्किंग है, डीएसएसबी की तरह ही है। Will be made for each wrong question, तो प्रत्येक जो रॉन्ग क्वेश्चन रहेगा आपका उसके लिए पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग है। सेम डीएसएसबी में भी यही है। Questions in the question in the test for the part B will be based on the relevant subject and the difficulties. मैंने बताया था आपके सब्जेक्ट से है part B. And standard will be as per qualif-, uh, qualification mentioned and advertisement. Detailed topic syllabus will be uploaded of the website. तो जो आपका सिलेबस है आपके कंसर्न सब्जेक्ट का वो आपकी वेबसाइट पर, जो मतलब यहाँ की जो वेबसाइट है चंडीगढ़ की, उस पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। For the post of TGT science non medical, TGT ये आपके लिए नहीं है क्योंकि इसमें आपका सब्जेक्ट नहीं है, तो ये आपके लिए नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के आपको ये समझ में आ गया होगा। और हाँ, वो तो आपके लिए है ही नहीं, सिलेक्शन प्रोसीजर बात की चीज़ है, किस तरह से होगा, पहले आप एग्जाम दीजिएगा। एज लिमिट क्योंकि सबसे मेन पार्ट आता है, एज लिमिट बहुत जानना जरूरी है आपके लोगों के लिए। तो यहाँ पर जो है age should be strictly between 21 to 37 year as on 1/1/2014, 1 जनवरी 2024 तक आपकी जो आयु है वो, अ, 37 वर्ष, 37 साल तक ही होनी चाहिए, इससे ऊपर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मतलब 21 से 37 वर्ष के बीच होनी चाहिए। जो आयु की जो गणना है वो 2024, 1 जनवरी 2024 तक ही की जाएगी, ठीक है। रिलैक्सेशन दिया गया है एससी, ओबीसी, और E S M P W B D और other category candidates will be given as per the instructions issued by the government India Chandigarh administration under OBC categories candidates of those caste will be given benefits which are include in union territory Chandigarh list में, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं contact teachers, guest teachers and Samagra Shiksha teachers जो होते हैं समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत, working in government school of Chandigarh will be given age relaxation. तो इनको जो है एज रिलैक्सेशन, क्योंकि इनको मिलता ही है, मैंने बोला भी था कि जो पहले से ही वर्किंग होते हैं उनको मिल जाता है equal the to the period rounded to near be month they work in government. तो उसमें ये मेंशन होता है कि कितने दिन का टारगेट आपको पूरा करना है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इनको भी रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये तो आपको पता चल ही चुका है। ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसीजर भी इसमें यहाँ मेंशन कर रखा है, ये देखिएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस है। तो application can be submitted only online form, तो ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। इसमें कुछ मेरे ख्याल से फी का भी दिया हुआ, फी कितना जाएगा, एप्लीकेबल फी नॉन रिफंडेबल है, रिफंड नहीं होगी आपको, वो होती भी नहीं है। अमाउंटिंग रुपीज थाउजेंड रुपीज है, rupees five hundred in case of S C, S C category के लिए फाइव हंड्रेड है। Will be acceptable through online mode up to eighteen three, मतलब अठारह मार्च तक है, दो बजे तक वो भी। Person with disabilities are exempted for payment of fee as per instructions issued by government. तो मतलब जिनको रिलैक्सेशन मिला गया है फीस में भी, तो वो गवर्नमेंट के जो रूल है उनके अकॉर्डिंग है और उन्हीं के अकॉर्डिंग उनको फीस भी भरना होगा इसमें, ठीक है। तो ये यहाँ पर दे रखा है, बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने नोटिफिकेशन में क्लियर करके सब कुछ दे रखा है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है ऐसी, आप लोगों को भरने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक चीज़ और मैं इसकी साइट बता देती हूँ आपको, इस साइट पर आप लोग जाके सर्च कर लीजिएगा, इसकी साइट भी यहाँ पर दे रखी है, ठीक। ये फॉर्म मैं आप लोगों को दे दूंगी, आप इसकी साइट पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं। जो भी डाउट रहेगा आप मुझसे भी पूछ सकते हैं। इसके नीचे लास्ट डेट वगैरह इसमें यहाँ पर सारी दे रखी है, बहुत ही क्लियर तरीके से यहाँ पर सब कुछ मेंशन कर रखा है, जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, ठीक है, टीजीटीज के लिए सब। तो जब भी आप कोई, कोई भी नो-, आ, आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो उसके लिए आपको ज़रूरी है ये सारे इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो केयरफुली आप लोग पढ़ लीजिएगा, करिएगा। कुछ अगर डाउट होता है तो आप बेहिचक पूछिएगा, उसको मैं यहाँ पर क्वेरी को आपकी सॉल्व करा दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट के लिए कुछ बुक्स की आप लोगों की बड़ी डिमांड है टीजे, डीएसएसबी के लिए, तो डीएसएसबी की जो बुक्स हैं वो मैं लेकर आती हूँ जल्दी से। वैसे मैं बता चुकी हूँ अभी तक जो बुक्स मैंने बताई हुई हैं जनरली यूपी tgt या अदर्स पोस्ट के लिए, वो बुक्स आप लोग परचेस कर लीजिएगा तब तक, क्योंकि इंडियन और वेस्टर्न में कहाँ से क्या आएगा वो थोड़ा सा सिलेबस को मैं डिस्कस करूंगी डीएसएसबी का। इसका सिलेबस बाद में लेकर आएंगे, पहले डीएसएसबी का कर लेंगे अब, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.